हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Zaheer Khan और मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल BeingGuru में, जहां आपको मिलती है टेक्नोलॉजी, मोटिवेशन और एजुकेशन से रिलेटेड ताज़ा तरीन वीडियोस। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है three tips for super fast typing speed. तो फ्रेंड्स, अगर आप typing सीखना चाहते हैं तो आप typing club डॉट कॉम पर जाइए और ये एक online typing tutor है। यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त ये वेबसाइट है जो आपको typing के अंदर मास्टर बना देगी। typing club डॉट कॉम के जो फीचर्स और फंक्शंस हैं वो सारे के सारे मैंने अपनी एक पहले एक वीडियो उसके ऊपर डाली हुई है, जिसका थंबनेल मैं स्क्रीन पर इस वक्त शो कर रहा हूँ और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम चलते हैं आगे हमारी टिप्स की तरफ। तो अगर आप typing ऑलरेडी सीख रहे हैं और typing club डॉट कॉम पर जाकर आप typing सीख रहे हैं तो अपनी typing की स्पीड को अगर आप तेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आज हमारे टॉपिक पे तीन टिप्स हैं। फर्स्ट टिप है हमारी reset typing club. First tip और सेकंड टिप को समझने के लिए आपको समझना होगा होम रो को। होम रो दरमियान वाली लाइन को हम कहते हैं और टॉप रो ऊपर वाली लाइन को कहते हैं और नीचे वाली लाइन को हम बॉटम रो कहते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे कीबोर्ड में इसके अलावा भी बहुत सारी रोज़ हैं, लेकिन हम उनको अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं। फिलहाल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है होम रो। होम रो जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी फिंगर्स इसके ऊपर प्लेस करती हैं और यहीं से ऊपर नीचे हरकत करती हैं और वापस यहीं पर आ जाती हैं। तो इसलिए होम रो की बहुत ज़्यादा अहमियत है अगर आप typing में मास्टर बनना चाहते हैं। तो क्योंकि इस होम रो के बारे में मैं आगे बहुत बार बार डिस्कस करूंगा, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर होम रो शो करा दी है। तो अब हम चलते हैं typing की जो हमारी पहली टिप है उसकी तरफ, और उसको समझने के लिए हम जा रहे हैं गूगल क्रोम की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं गूगल क्रोम में और यहाँ पर आपने typing club डॉट कॉम लिखना है और ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। दुनिया की सबसे बेस्ट बिल्कुल free ये typing tutor है और इसको आप typing की एक वेबसाइट भी कह सकते हैं। तो इसमें आपने लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन हो जाना है। अगर आपका अकाउंट नहीं बना हुआ है तो इसके ऊपर आप बना लीजिएगा गेट स्टार्टेड के ऊपर जाकर। जी फ्रेंड्स, हम आ गए हैं होम स्क्रीन पर और यहाँ पर है हमारे पास स्टार्ट का बटन। स्टार्ट का बटन क्लिक करते ही हम अंदर चले जाएंगे वेबसाइट के और ये हम आ गए हैं वेबसाइट के अंदर। आप देखिए कि यहाँ पर ये बहुत सारी विंडोज़ बनी हुई हैं। इनमें ये होता है कि लेसन वाइज आप एक विंडो पर क्लिक करते हैं, फर्स्ट विंडो पर, तो वो विंडो का जो लेसन है उसको कंप्लीट करते ही अगली विंडो जो है वो खुल जाती है। इस तरीके से ये आप ये देखें, इस 156 जो लेवल है इसके ऊपर एक लॉक लगा हुआ है, 157 पर भी एक लॉक लगा हुआ है। तो यहाँ से आगे सार, सारी विंडोज़ पर लॉक लगे हुए हैं और पिछली विंडोज़ जो हैं वो खुली हुई हैं। तो जैसे जैसे ये विंडोज़ खुलती जाएंगी आप इनके लेसन को पास करते जाएंगे, अगली विंडोज़ खुद ब खुद खुलती जाएंगी। जैसे गेम्स के अंदर होता है, अगले अगले लेवल खुलते जाते हैं तो उनका लॉक हटता जाता है, ऐसे ही इसमें भी होता है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर हम इसके अंदर लॉक खोलते खोलते अगर आगे चले जाते हैं तो क्या होता है कि हमारी जो बेसिक्स है ना वो कमज़ोर हो जाती है।
तो फ्रेंड्स, ये है होम रो और होम रो के अंदर ये बहुत सारे लेवल्स हैं और इस तरह एक एक करके आप लेवल खोलते जाते हैं, आगे चलते जाते हैं। और यहाँ पर 23 पर पहुंचकर ये होम रो ख़त्म हो जाती है, फिर टॉप रो शुरू हो जाएगी और इसके भी कुछ मखसूस लेसन्स हैं। ये लेसन्स 51 पे ख़त्म हो जाते हैं, फिर बॉटम रो शुरू हो जाती है और बॉटम रो के बाद आप 88 पे जब पहुंचते हैं ना, यहाँ पर मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि 88 से आगे मत जाएं। अगर आप 88 लेसन तक चले जाते हैं, इससे अगर आप आगे जाएंगे तो लेसन्स अचानक मुश्किल होते चले जाएंगे और आपकी जो टाइपिंग की रफ्तार है वो कम होगी और आपको सीखने को कम मिलेगा। तो बेसिक्स को मजबूत करने के लिए, होम रो को मजबूत करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर रीसेट कर देना है। तो हमारी पहली जो टिप है वो ये है कि हम टाइपिंग क्लब को रीसेट करेंगे। अब रीसेट का जो ऑप्शन है ना, वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप मोबाइल के अंदर जो है आप मोबाइल को रिस्टोर नहीं कर देते हैं, उसमें सारा डेटा जो है वो डिलीट कर दे हो जाता है ऑटोमेटिक और मोबाइल बिल्कुल नया हो जाता है। इसी तरीके से इसको भी हम रीसेट कर देते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, रीसेट का जो ऑप्शन है ना वो ज़रा छुपा हुआ है इसके अंदर। हम होम के टैब पे आएंगे, यहाँ पर होम पर क्लिक करेंगे, बाहर आ गए हम। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो छुपा हुआ है। जैसे ही आप इसके ऊपर लाते हैं तो ये एक यहाँ पर गियर बना हुआ आ जाता है, इस तरफ आते हैं तो ये गायब हो जाता है। इस गियर के ऊपर आप आएंगे और रीसेट प्रोग्रेस के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये जो बटन है ना ये काम नहीं करेगा ये वाला। तो इसको काम कराने के लिए हमें इस फील्ड के अंदर लिखना पड़ेगा रीसेट। जैसे ही हम फील्ड में रीसेट लिखते हैं तो रीसेट प्रोग्रेस का बटन ऑन हो जाता है। आपने इस पर क्लिक कर दिया, आपकी टाइपिंग जो है वो रीसेट हो गई। यानी जैसे आपका मोबाइल रिस्टोर हो जाता है ना, ऐसे ये भी रिस्टोर हो गया। अब अगर आप दोबारा से स्टार्ट करके जाते हैं तो आपकी जो पहली विंडो होगी वहां से आप शुरू से टाइपिंग करेंगे। तो जब आप दो से तीन बार आप रीसेट करके बार बार आप जब जाएंगे तो आपकी टाइपिंग बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। ये थी हमारी टिप नंबर वन। तो फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं टिप नंबर टू की तरफ। टिप नंबर टू जो है इसमें भी होम रो की प्रैक्टिस हम करेंगे और इसके लिए हमें जाना होगा नोट पैड में। तो चलिए नोट पैड में चलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैं आ गया हूँ नोट पैड में। नोट पैड के अलावा आप जो हैं एम एस वर्ड या दूसरा कोई भी वर्ड प्रोसेसिंग का कोई भी सॉफ्टवेयर खोल सकते हैं और इसके अंदर आप जो है अपना लेसन जो है वो लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, फॉर्मेट में आके फॉन्ट्स के अंदर आके फॉन्ट का जो साइज़ है उसको सेट कर लेते हैं। जी, फॉन्ट का साइज़ जो है 26 अगर आप रख लेते हैं तो ये काफ़ी बेहतर होगा। और जो फॉन्ट है हमारा वो बहुत अच्छे अच्छे फॉन्ट अवेलेबल हैं, लेकिन हमें खूबसूरती नहीं चाहिए। टाइपिंग के हिसाब से कोरियर न्यू का जो फॉन्ट है, ये फॉन्ट मेरे को मुझे बहुत बुरा लगता है, मैं कहीं भी यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन टाइपिंग के लिए ये बहुत अच्छा फॉन्ट है। इसके अंदर हम लिखेंगे ये इसको आपने जब लिखना है तो लिखते वक्त आपने बोलते जाना है। A S D F G F space semicolon L K J H J space A S D F G F space semicolon L K J H J. तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर पेयर, तीन पेयर जो हैं वो लिख दिए हैं। इसके बाद मैं इंटर कर दूंगा और नीचे आपने इसको देख देख कर पहली लाइन भले आप आराम आराम से लिख लें, उसके बाद आपने इसको देख देख कर इसके नीचे लिखना है और बोलते जाना है। Semicolon L K J H J A S D F G F, इस तरीके से आपने जो है ना इसको बोल बोल के लिखते जाना है। ये तरीका फ्रेंड्स जो है क्लासिकल तरीका कहलाता है। पहले typing tutors नहीं हुआ करते थे, टाइपिंग जो मशीनें हुआ करती थी, टाइपराइटर्स जिन्हें कहते हैं, उन पर हम टाइपिंग सीखा करते थे। तो उस ज़माने में जो जिस तरीके से टाइपिंग सीखते थे वो ये वो तरीका है। लेकिन ये तरीका इतना ज़बरदस्त तरीका है कि आपकी उंगलियों को जो है एक रोबोट की तरह उंगलियां बना देगा और आपकी टाइपिंग को बहुत ज़्यादा फास्ट कर देगा। तो ये आपने जो है बहुत सारी लाइनें इसकी लिखनी है और एक दिन, दो दिन या चार दिन, जब जितना आपको मुनासिब लगता हो आप उसकी प्रैक्टिस करें। और होम रो जैसे ही आपकी उंगलियों पे बैठ गई उसके बाद आपकी जो टाइपिंग है बहुत आसान हो जाएगी। आप दोबारा टाइपिंग क्लब डॉट कॉम के ऊपर जाइए और अपना जो वहाँ जो लेसन है उसको फिर आप कंटिन्यू करेंगे। कुछ दिन के लिए आप यहाँ पर आ जाएंगे, लेकिन पहले आपने टाइपिंग क्लब डॉट कॉम पे प्रैक्टिस शुरू में कर लेनी है, क्योंकि आपको ये मालूम नहीं है कि ए कौन सी उंगली से प्रेस करना है, एस कौन सी उंगली से प्रेस करना है, तो वो टाइपिंग क्लब डॉट कॉम ही आपको पहले सिखाएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं हम टिप नंबर थ्री की तरफ। तो हमारी तीसरी टिप जो है वो टाइपिंग डॉट कॉम है और ये भी एक वेबसाइट है। तो चलिए गूगल क्रोम की तरफ चलते हैं। जी फ्रेंड्स, हम आ गए हैं टाइपिंग डॉट कॉम के ऊपर। ये भी एक वेबसाइट है, यहाँ पर भी आप टाइपिंग सीख सकते हैं। अच्छी वेबसाइट है, लेकिन टाइपिंग क्लब डॉट कॉम के मुकाबले में ये कुछ भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर टेस्ट सिस्टम जो है ना बहुत ज़बरदस्त है। आप यहाँ आ जाएंगे फॉर स्टूडेंट्स के ऊपर। फ्रेंड्स ये स्क्रीन आ जाएगी। इस स्क्रीन के ऊपर आपने टेस्ट पर चले जाना है। ये टेस्ट लिखा हुआ है ना, यहाँ पर आपने क्लिक करना है और ये है हमारी नेक्स्ट स्क्रीन। और इस स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर टेस्ट, स्टार्ट टेस्ट का बटन है। इसमें एक मिनट का टेस्ट है, तीन मिनट, पाँच मिनट, तो जितना भी आप चाहें टेस्ट कर यहाँ पर आप जो है ले सकते हैं। एक मिनट का आप जो टाइपिंग का टेस्ट है इसके ऊपर स्टार्ट टेस्ट पर आप क्लिक कर दीजिए और ये टाइपिंग टेस्ट जो है ये शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आपने अपने आप का रोज़ाना टेस्ट लेना है और आपने अपनी टाइपिंग स्पीड जो है वो चेक करनी है। देखें टाइपिंग क्लब डॉट कॉम पर भी आपकी स्पीड आएगी, वहाँ पर भी चेक होगी, लेकिन यहाँ पर स्पेशली एक बिल्कुल जर्नल जो एक पैराग्राफ आपको दे दिया जाएगा और इसमें हर तरह के सिंबल्स भी होंगे और ये कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, एक मिक्स किस्म का टेस्ट होगा ये। अगर आप किसी कंपनी या इदारे में जाते हैं तो वहाँ पर भी इसी तरीके से आपका टेस्ट लिया जाएगा और चेक किया जाएगा कि आपको आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी है। तो यहाँ पर जैसे ही आप लिखना शुरू करते हैं, ये देखिए एक मिनट की यहाँ पर टाइमिंग आ रही है। तो जैसे ही मैं पहला लेटर लिखता हूँ तो आगे बढ़ता हूँ तो क्या होता है कि ये आप देखें क्लॉक चलना शुरू हो जाए हो गई है यहाँ पे। तो ये क्लॉक चल रही है यहाँ। तो जैसे ही एक मिनट कंप्लीट हो जाएगा तो आपके सामने आपकी टेस्ट रिपोर्ट आ जाएगी। उसका आपने स्क्रीनशॉट ले लेना है और उसको आपने सेंड कर देना है व्हाट्सएप पर मुख्तलिफ फ्रेंड्स को या मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर।
ठीक है ना। इस तरीके से जैसे जैसे आपकी typing स्पीड इंप्रूव करती जाएगी आप उसको स्क्रीनशॉट लेके सेंड करते रहेंगे। इससे आपको मोटिवेशन मिलेगा, आपके फ्रेंड्स को भी पता चलेगा कि आपकी typing स्पीड क्या है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आपका टाइपिंग का रिजल्ट आपको शो होगा, यानी your speed was 61 words per minute with 98% accuracy. आपकी एक्यूरेसी 80% से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। थोड़ी बहुत गलतियाँ हो कोई मसला नहीं है, बस आपकी वर्ड्स पर मिनट स्पीड जो है वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद इंप्रूव करती जाएगी। तो ये जो स्क्रीनशॉट मैंने लिया है, ये स्क्रीनशॉट आपने सेंड कर देना है अपने फ्रेंड्स को। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था। उम्मीद करते हैं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।